आज हम इजी और टेस्टी breakfast बनाएंगे। Welcome to my channel Rita Kitchen Company. इसे बनाने के लिए एक टमाटो और एक Onion को चॉप कर लिया है। दो स्पून कोरिएंडर लीव्स और एक Capsicum को चॉप कर लिया है। थ्री एग्स और आधा कप मोज़रेला चीज़ ली है। पहले हम एग्स को एक बाउल में तोड़ लेंगे। अब हम इसमें चॉप वेजिटेबल्स डाल देंगे। ब्रेकफास्ट को और हेल्दी बनाने के लिए हम दो तीन वेजिटेबल्स इसमें डाल रहे हैं। आप अपनी मनपसंद की कोई भी वेजिटेबल इसमें डाल सकते हो। अब हम इसमें दो चॉप ग्रीन चिली डाल देंगे। अगर आप ये ब्रेकफास्ट बच्चों के लिए बना रहे हो तो आप ग्रीन चिली स्किप भी कर सकते हो। अब इसमें कुछ कोरिएंडर लीव्स डाल देंगे। अब इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट डाल देंगे और one four spoon black pepper powder डाल देंगे। अब एग्स में वेजिटेबल्स और मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक बार विस्कर से भी विस्क कर लेंगे ताकि अंडों में वेजिटेबल्स और अच्छे से मिक्स हो जाएं। हमने अंडों को अच्छे से फेंट लिया है। अब हम ब्रेड लेंगे। नाइफ़ की हेल्प से हम ब्रेड के एजिस को अलग कर देंगे। मैंने यहाँ पे ब्राउन ब्रेड ली है क्योंकि ये वाइट ब्रेड से ज़्यादा हेल्दी होती है। अब हम बीच के पोर्शन को एजिस से सेपरेट कर देंगे। दूसरी ब्रेड के साथ भी इसी तरह से प्रोसेस रिपीट करेंगे। अब हम लो फ्लेम पर तवा पर एक स्पून बटर डालेंगे और इसे मेल्ट होने देंगे। अब हम तवा के ऊपर दोनों ब्रेड के एजिस रख देंगे। अब हम एजिस के सेंटर में अंडों और वेजिटेबल का मिक्सचर डाल देंगे। अब इसके ऊपर मोज़रेला चीज़ डाल देंगे। अब हम चीज़ के ऊपर फिर से अंडों और वेजिटेबल का मिक्सचर डाल देंगे। अब हम इसके ऊपर जो हमने ब्रेड का स्लाइस काटा था उसे रखकर जेंटली प्रेस कर देंगे। दो मिनट पकने के बाद इसे फ्लिप कर देंगे। अब दूसरी साइड से भी दो मिनट पकने देंगे। अब आप देख सकते हो हमारा कितना ही न्यूट्रिशियस और कलरफुल ब्रेकफास्ट बनकर रेडी हो गया है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें और ऐसी ही न्यूट्रिशियस और हेल्दी रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।